लास्ट आपने PARTNERSHIP में बेसिक वाला पार्ट पढ़ लिया था, अब हम पढ़ लेते हैं PARTNERSHIP FIRMS में क्या, एडमिशन। आपके मॉड्यूल में तो स्टार्टिंग एडमिशन से ही दे रखा है, मतलब तुमने 5 दिन तो एवं ही कमा दिए, ठीक है ना। <laughs> लेकिन ये जो बेसिक पढ़ाया है ना वो भी क्वेश्चन आते हैं, स्कैनर में मिल जाएंगे तुमको, स्कैनर में मिल जाएंगे और ऑनलाइन जो पेपर उसके अंदर ऑब्वियसली मिल जाएंगे। चलिए अब एडमिशन देखते हैं, है ना। एडमिशन ऑफ पार्टनर, क्या क्या ट्रीटमेंट देखो, सब कुछ पता है तुमको कि भैया कोई भी नया पार्टनर आता है तो ऑब्वियसली पुराने वाले पार्टनर अपना हिस्सा उसके लिए सेक्रीफाइस करते हैं। अब सेक्रीफाइस करते हैं तो उसके लिए क्या करते हैं, उससे कुछ गुडविल का पैसा भी चार्ज कर सकते हैं। अच्छा, नया पार्टनर आता है तो अपनी कैपिटल भी तो लेकर आएगा, अपनी भी तो कैपिटल लगी हुई है, तो नया आएगा उसको भी कैपिटल लगेगी। अच्छा, अब तक के जो प्रॉफिट्स हैं अपने कमाए हुए ओल्ड पार्टनर्स के, उसका क्या करेंगे, वो आपस में डिस्ट्रीब्यूट कर लेंगे, उसमें नए को हिस्सा नहीं देना, क्योंकि अगर अपने लॉस होंगे तो क्या नया हिस्सा लेगा उसमें, नहीं लेगा ऑब्वियसली। तो प्रॉफिट में भी हिस्सा नहीं, लॉस में भी हिस्सा नहीं, जो है अपने हैं, ठीक है ना, तो वो अपने डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे। अच्छा, एसेट्स लाइबिलिटीज़ भी क्या की जाती है, कभी-कभी रिवेल की जाती है। एसेट्स और लाइबिलिटीज़ की वैल्यू में भी क्या होता है, टाइम के साथ साथ चेंज आता है। मान लो हम लोग तो, अ, 1995 से पार्टनर हैं, लास्ट जन्म था तुम्हारा, हाँ, हम तो लास्ट <laughs> 1995 से क्या है, पार्टनर हैं। अब उस टाइम अपन एक लैंड परचेज की थी सिर्फ 10,000 रुपये में, आज उसकी करोड़ों की कीमत है। तो जब नया पार्टनर आएगा तो ऑब्वियसली उसकी, अ, लैंड की कीमत 10,000 वैल्यूएशन करेंगे कि करोड़ वैल्यूएशन करेंगे? नए पार्टनर को बोलेंगे भैया तू करोड़ के हिसाब से पैसा लेके आ, 10,000 के हिसाब से थोड़ी लेके आएगा वो। मान लो अपन लोग, हाँ, अ, तो पहले सो रहा है यहीं पे। <laughs> अच्छा सीरियस होके पढ़ रहे नहीं, इतना सीरियस नहीं होना, सीरियस होते हैं तो सो जाते हैं, हाँ ठीक है ना। आंखें क्यों बंद करता है? अच्छा ऐसा है क्या, दोनों आंखें बंद होती है ना ऐसे ऐसे, या एक, तब ठीक है, एक होगी तो दिक्कत हो जाएगी। <laughs> किसी को भी देख के हो ना दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। चलो देखो, हाँ ओके। तो नया पार्टनर ऑब्वियसली 1 करोड़ के हिसाब से अपन कैपिटल मंगवाएंगे, ऐसे तो नहीं है कि भाई 10,000 के हिसाब से तू आ जाना, हाँ हिस्सा ले लेना, 3,000 रुपये ले आना, तू 1/3 का, अ, हिस्सेदार बन जाना, या करोड़ की कीमत वन, अ, 3,000 रुपये थोड़े दे दोगे, है ना, अ, या जो भी, हाँ 3,333 जो भी। चलिए अब पढ़ना स्टार्ट करते हैं, सुनो one by one. Admission of partner is one of the mode of reconstitution of partnership firm under which existing agreement comes to an end and a new one comes to in come into existence. पुराना एग्रीमेंट खत्म हो जाता है और नया आ जाता है। मतलब पहले दो पार्टनर थे, उनके बीच में अलग एग्रीमेंट था, अभी तीन पार्टनर होंगे तो पुराना वाला एग्रीमेंट खत्म करके नया वाला एग्रीमेंट लेके आना।
A new partnership deed is prepared at the time of admission of new partner. Okay, as the old partnership deed comes to an end. पुरानी पार्टनरशिप डीड खत्म हो जाएगी, चेंज हो जाएगी और नया, हाँ, नया पार्टनरशिप डीड आ जाएगा। अच्छा, एक नया पार्टनर कब आ सकता है? कोई भी ला सकता है, कोई भी पार्टनर या सारे पार्टनर्स की सहमति से? With the consent of all the partners, existing partners at the time. हाँ जी, नहीं, मेजोरिटी का नहीं आएगा, ऑल द पार्टनर्स, ठीक है ना, ऑल द एग्जिस्टिंग पार्टनर्स, ठीक है ना। तो मेजोरिटी वाला डाउट नहीं। क्या होता है, हम लोग पढ़ते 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 इतने प्रोविजंस पढ़ लेते हैं कि किसी में ऑल, किसी में मेजोरिटी लगे, बट यहाँ पे ध्यान रखना क्या, ऑल द एग्जिस्टिंग पार्टनर्स, ठीक है ना। अब मान लो मैं और आशीष पार्टनर हैं, ठीक है, अ, मैं आशीष मनीष पार्टनर है। अब ये आशीष और मनीष किसी चंपा को लाना चाहते हैं, अब मैं नहीं लाना चाहता, ठीक है ना, तो ऑब्वियसली जब तक मैं नहीं जाऊंगा तब तक चंपा नहीं आएगी, ठीक है ना। <laughs> ओके, हाँ, उसके बारे में सोच सकते हैं। At the time of admission, हाँ जी, at the time of admission the new partner bring his share of goodwill and capital. नया पार्टनर क्या करेगा, ऑब्वियसली अपने कैपिटल तो लेकर आएगा, लाएगा, साथ ही साथ हमारे फर्म के रिगार्डिंग जो उसको हिस्सा मिल रहा है हमारी गुडविल के अंदर, उसका भी पैसा लेकर आएगा। भैया इतने सालों में अपने गुडविल बनाइए। आज अगर अपन मैं जाके ये सोढ़ानी वगैरह के अंदर या जोधपुर मिष्ठान भंडार के अंदर पार्टनर बनना चाहूँ तो वो क्या कहेगा, सिर्फ अपनी एसेट्स का पैसा थोड़ी मांगेगा, वो अपनी नाम का पैसा भी मांगेगा, अपनी गुडविल का पैसा भी मुझे मांगेगा। ओके, ओल्ड पार्टनर सेक्रीफाइसेस, जब नया पार्टनर आएगा तो ओल्ड पार्टनर्स क्या करते हैं, सेक्रीफाइस करते हैं share of their profit in his favour and thus he get, uh, gets a share in profit of the firm. Okay, तो भाई पुराने वाले सेक्रीफाइस करेंगे तभी तो उसको हिस्से मिलेगा, हिस्सा मिलेगा। ओके, तो न्यू रेशियो, सेक्रीफाइस रेशियो, आज अपना काम क्या है, न्यू रेशियो और सेक्रीफाइस रेशियो पे ही वर्क करना है। आप लोग रफ में ट्राई कर लेना, फिर नोट्स मिले तो एक बार इसके अंदर वापस लिख लेना, ठीक है। और जो घर पे बैठे हैं वो जो अगर लिख रहे हैं तो एक प्रॉपर देख लेना जैसा भी हो। Following adjustment are needed at the time of admission of new partner. अब नया पार्टनर जब आता है तो क्या-क्या, अ, होते हैं अपने एडजस्टमेंट। नया प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो देखा जाता है। ऑब्वियसली पुराना पहले ओल्ड पार्टनर से अब नया आ गया तो ऑब्वियसली उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो भी क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। जब नया पार्टनर आएगा तो ऑब्वियसली हम क्या करेंगे, उससे गुडविल का पैसा भी मंगवाएंगे कि भैया तू गुडविल का पैसा ला। अच्छा, गुडविल का पैसा लेकर आएंगे, आएगा नया पार्टनर, तो पुराने पार्टनर्स किस रेशियो में वो हिस्सा अपने पास, अपने यहाँ पे क्रेडिट करेंगे, बोलो याद हो तो। नया पार्टनर है, गुडविल का हिस्सा लेकर आया अपना हिस्सा जो उसका बनता है। अब ओल्ड पार्टनर्स किस रेशियो में उस गुडविल के हिस्से को अपने अकाउंट में क्रेडिट करेंगे? यस आशीष, सेक्रीफाइस रेशियो के अंदर जितना जितना ओल्ड पार्टनर ने सेक्रीफाइस किया है नए पार्टनर के लिए, उतना इतना उनको हिस्सा मिल जाएगा, सिंपल। ओके जी। Now accounting treatment for revaluation of assets and liabilities. Assets और लायबिलिटीज का रिवैल्यूएशन किया जाएगा और रिवैल्यूएशन पे होने वाले प्रॉफिट लॉस को ओल्ड पार्टनर्स में किस रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाएगा? ओल्ड रेशियो में। अब तक का जो भी कमाया हुआ धमाया हुआ है ना, वो सारा का सारा ओल्ड रेशियो में। Okay, accounting treatment of reserves and accumulated profits. हाँ जी, जो रिजर्व्स और एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट अब तक के कमाए हुए वो भी ओल्ड पार्टनर्स में ओल्ड रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट जाएंगे। फिर इसमें और क्या क्या आएंगे? Adjustment, adjustment of capital on the basis of नए प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो के हिसाब से हो सकता है जो अब पार्टनर से कैपिटल रखना चाहते हो तो उसके बेसिस पर कैपिटल का एडजस्टमेंट भी देखेंगे, पुराने के बेसिस पे नए का और नए के बेसिस पे पुरानों का भी सारा देखा जाएगा। नए के बेसिस पे भी कैपिटल देखा जाएगा और पुरानों के बेसिस पे भी कैपिटल का एडजस्टमेंट देखा जाएगा। ओके, लास्ट वाला, हाँ मान नहीं, सबके बेसिस पे देखा जा सकता है ना, दोनों के बेसिस पे हो सकता है कि ओल्ड पार्टनर्स की कैपिटल है, हुआ क्या, जैसे रेशियो है मान लीजिए two is to two is to one, नया रेशियो, उनका पुराना रेशियो जो भी था two is to three is to two था, जो भी था थ्री इज टू टू था, नया क्या हो गया two is to two is to one हो गया। ओके, हाँ, गुडविल सेक्रीफाइसिंग रेशियो में होगा आदित्य, देखेंगे अभी वन बाय वन। अच्छा, अब इनका जो कैपिटल था वॉट एवर कुछ भी हो सकता है, मान लीजिए इनका कैपिटल था, एक का था ढाई लाख पहले वाले का और दूसरे वाले का था डेढ़ लाख, ठीक है ना, एक का ढाई लाख और एक का डेढ़ लाख था। अब आपने नए वाले पार्टनर से ना कैपिटल मंगवा लिया कितना, एक लाख, और कहा इसके बेसिस पर क्या करेंगे पुराने वाले पार्टनर्स भी क्या करेंगे, अब प्रॉफिट सब लोग क्या करेंगे, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में कैपिटल रखेंगे। तो हाँ, तो क्या होगा, सुनो तो सही, हाँ तो क्या होगा, पुराने वाले पार्टनर सब इसको भी दो लाख रखना पड़ेगा और इसको भी दो लाख रखना पड़ेगा, तो इसके तो थे ढाई लाख पहले वाले के, तो, तो पचास हजार लेके चला जाएगा, विड्रॉ कर लेगा, और दूसरा वाला पचास हजार लेकर आ जाएगा, ठीक है। अच्छा, कभी कभी इनके बेसिस पे भी नया वाला पार्टनर कैपिटल लेके आता है, ढाई लाख और डेढ़ लाख कितना, चार लाख है ना, चार लाख कितने हिस्से के लिए है, फोर बाय फाइव हिस्से के लिए, तो नया वाला पार्टनर कितना लेके आएगा, वन बाय फाइव लेके, तो वन लाख लेके आएगा। इस तरीके से भी पुराने के बेसिस पे भी आपको नया वाले का कैपिटल नहीं दे रखा। अब बताओ पुराने के बेसिस पे नया वाला पार्टनर कैपिटल लेके आएगा तो चार लाख था दोनों का मिला के, फोर बाय फाइव हिस्से के लिए था, तो वन बाय फाइव हिस्से के लिए कितना कैपिटल होगा लेकर आएगा, तो डिपेंड करेगा। ये सारे टॉपिक इस चैप्टर में कवर होंगे।
सोलह पेजेस के नोट्स हैं, ठीक है, सिक्सटीन पेज। चलिए उसमें सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं Chandu, calculation of new profit sharing ratio. हाँ जी बता तो दूं, आ गया है, है ना। Calculation of new profit sharing ratio. Okay चलिए ट्राई कीजिए, जितना ज्ञान है ना तुम लोगों का वो लगा लीजिए, फिर मैं बताऊंगा। हाँ जी, इसमें जो पहला टॉपिक है वो ये है कि when only the ratio of new partner is given in the question. नया पार्टनर आया उसका रेशियो बता रखा भैया वन फोर्थ हिस्से के लिए आया, वन थर्ड हिस्से के लिए आया। Then in absence of any other agreement old partners will share remaining profit in the old ratio. कुछ दिया हुआ नहीं होगा और कुछ नहीं दिया हुआ, सिर्फ इतना सा दे रखा है नया पार्टनर कितने हिस्से के लिए आया कि, हाँ फॉर दिस वन मान लीजिए वन सिक्स हिस्से के लिए आया जो क्वेश्चन में दे रखा है, और कुछ नहीं दे रखा, तो क्या करेंगे, old partners will share remaining profits in old ratio, remaining profits in old ratio. Okay, new ratio बताना आपको। हाँ सब लोग एक बार अगर रफ में लिख रहे हो लिख लेना, बट बाद में नोट्स में ही लिखना। रफ में तो ऐसे ही रफ वर्किंग कर लो। एग्जाम्पल नंबरिंग लगा देना फर्स्ट। आ गया, कितना है? हाँ ऑनलाइन वाले बच्चों बताओ, सोचो सोचो। पंद्रह दस पाँच पाँच थ्री हाँ थ्री टू वन वन, ठीक है। हाँ पंद्रह दस पाँच मतलब थ्री टू वन वन, सबका यही आ रहा है। मोहित पंद्रह दस पाँच छः बता रहा है बस, बाकी सबका three two one one. Okay three two one one. देखो इसमें कैसे होता है, जब भी नया पार्टनर इस तरह का क्वेश्चन हो वन सिक्स हिस्से के लिए आया तो अपन क्या कहेंगे, हाँ जी, हम कहेंगे भैया शेयर ऑफ डी, सबसे पहले तो लिख देंगे क्या, शेयर ऑफ डी कितना है वन सिक्स। सो रिमेनिंग प्रॉफिट कितना होगा, remaining profit is equals to total profit होता है, लेट एज्यूम, ये भी लिख सकते हो पहले, let assume total profit is one, one में से अगर वन सिक्स इसको दे देंगे तो बाकी कितना बचेगा, ये तुमको करना आता है one minus one by six. हाँ ओके पक्का। हाँ जी, कैसे करते हो, one minus one upon six, six L C M लिया, अच्छा six into one six minus one. हाँ वैसे इसमें इतना करने की जरूरत नहीं है। वन सिक्स मतलब टोटल सिक्स पोर्शन है, उसमें से वन पोर्शन हम उसको दे रहे हैं। अब सिक्स में से अगर वन उसको दे देंगे तो बचेगा कितना, फाइव पोर्शन ना, तो फाइव डिवाइड बाय सिक्स, इसमें तो बड़ा इजीली ऐसे ही हो जाएगा। ओके हाँ, तो रिमेनिंग प्रॉफिट हुआ फाइव बाय सिक्स। अपन ने क्या पढ़ा, remaining profit old partners old ratio में बांट लेंगे, तो उसके बेसिस पर अब न्यू रेशियो, हाँ जी, तो अब न्यू रेशियो क्या रहने वाला है, ए बी सी और डी। डी का हिस्सा तो पता है अपने को वन सिक्स है, बचा हुआ फाइव बाय सिक्स, बचा हुआ फाइव बाय सिक्स ओल्ड पार्टनर्स अपने ओल्ड रेशियो में बांट लेंगे। इनका ओल्ड रेशियो क्या था, three by six, two by six और वन बाय सिक्स, बोले three is to two is to one. Okay, LCM same होता है ना, आ, नीचे जो डिनोमिनेटर सेम होता है ना, तो हम उसको रेशियो बोल सकते हैं। डिनोमिनेटर जब तक सेम नहीं होता तब तक वो अपने को डिनोमिनेटर को सेम करना पड़ता है रेशियो बनाने के लिए। ओके, तो फाइव बाय सिक्स बचा हुआ प्रॉफिट है, उसका three by six, two by six और वन बाय सिक्स। हाँ जी, कितना होगा, fifteen by thirty six, ten by thirty six, five by thirty six. हाँ जी, और वन बाय सिक्स को भी अगर मैं थर्टी सिक्स में लाना चाहूँ तो, हाँ जी, डिनोमिनेटर को अगर मैं सिक्स से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ तो ऑब्वियसली न्यूमरेटर को भी सिक्स से मल्टीप्लाई करूँगा। ओके, कितना आएगा, सिक्स बाय थर्टी सिक्स। हाँ, चंदन बहुत खुश हो रहा है कि यार आज समझ में आया मेरे को। अच्छा, इसका आंसर पहले आ गया था, ठीक है, हाँ ओके ठीक है। हाँ तो न्यू रेशियो आया। अब आप न्यू रेशियो लिख देंगे कि भैया न्यू रेशियो, हाँ न्यू रेशियो तो पहले ही लिख दिया था ना। हाँ, A is to B is to C is to D, पंद्रह दस पाँच और छः। पाँच पाँच कौन बोल रहा था? थ्री टू वन वन बहुत लोगों ने बोला था, सिर्फ आशीष ने नहीं, बहुत लोगों ने बोला था थ्री टू वन वन। अच्छा एक बात बताता हूँ, पंद्रह दस पाँच पाँच, इनका टोटल कितना है?
पैंतीस, और डिवाइड में तो टोटल थर्टी सिक्स है, तो ये तो पॉसिबल ही नहीं है। अगर डिवाइड में थर्टी सिक्स है तो ऊपर भी सबका न्यूमरेटर का टोटल थर्टी सिक्स होना कंपलसरी है, है ना। तो फिफ्टीन टेन फाइव सिक्स, मतलब सिर्फ मोहित का सही था। हाँ मोहित, सिर्फ मोहित का सही था, और एक और बच्चा अभी दिया, हाँ मोहित ही सही था। अच्छा तुम्हारा भी सही था, अच्छा, अच्छा तो बताया तो नहीं।
बोला नहीं सही।
हाँ पंद्रह दस पाँच और पाँच बताया किसी ने, किसी ने थ्री टू वन वन बताया, तुम्हारा सही था। अच्छा चलो ठीक है। तो एक चीज़ ध्यान रखना, अगर डिवाइड में थर्टी सिक्स है तो टोटल जो न्यूमरेटर होगा, न्यूमरेटर का टोटल वो भी थर्टी सिक्स ही होगा, है ना। तो कभी गलती मत करना। ओके गुड, जिसने भी सही बताया। नहीं नहीं हाँ कोई बात नहीं, भूल जाता है। देखो मेरा ये मानना है कि ये बच्चे गलती करते ही हैं। कुछ बच्चे लिख रहे हैं क्या, लिख लो। तो जब ऐसा क्वेश्चन आया ना कि नया पार्टनर आ रहा है इतने हिस्से के लिए, तो अपन क्या करेंगे, टोटल प्रॉफिट वन, उसमें से नए का हिस्सा वन सिक्स देख लिया, बाकी बचे हुए को ओल्ड पार्टनर्स में ओल्ड रेशियो में बांट देंगे, सिंपल। भाई घर में चार मेंबर हैं, एक नया मेंबर आ जाए खाने के टाइम में, तो उसको उसका हिस्सा निकाल कर दे दो, और बाकी बचे हुए तो बराबर उसी जो पहले बराबर बराबर अगर खाते थे तो बाद में बचे हुए हिस्से का बराबर बराबर खाएंगे ना, ये वो वाला सीन है, ठीक है, याद रहेगा। ओके हाँ, अब मान लो घर में चार मेंबर हैं और किसी का स्पेशल गेस्ट आया है, है ना, किसी का स्पेशल गेस्ट आया है, तो हिस्सा अगर वही दे रहा हो केवल तो एक अलग बात है, ठीक है ना। चलिए हाँ देखो अब कौन पहले कौन बाद में वो तो पता नहीं। Sometimes no idea, sometimes new partner purchases his share of profit from old partners equally और इन अ पर्टिकुलर रेशियो। कभी कभी क्या होता है, नया पार्टनर खरीदता है क्या, his share of profit from old partners equally और इन अ पर्टिकुलर रेशियो। देखते हैं क्या क्वेश्चन आते हैं। हाँ जी, ऐसे केसेस में न्यू रेशियो कैसे निकाला जाएगा? Old ratio minus sacrifice ratio नहीं, सेक्रीफाइस मेड। अरे सर, सेक्रीफाइस रेशियो और सेक्रीफाइस मेड में क्या होता है, फर्क होता है। हमको अब तक ये पढ़ाते थे old ratio minus sacrifice ratio, that is new ratio, but मेरा ये मानना है कि वो पढ़ाना गलत है। Old ratio minus sacrifice made बोलो। हाँ, क्योंकि क्या होता है, जैसे मान लीजिए एक ने पोर्शन, एक ने सेक्रीफाइस किया वन थर्ड, है ना, और चलो देखेंगे अभी क्वेश्चन करते हैं, है ना, वन थर्ड नहीं, उनका रेशियो क्या होगा, अलग हो जाएगा, और सेक्रीफाइस पोर्शन क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा। देखना, हाँ देखो, राम और श्याम, राम और श्याम सेवन बाई ट्वेल्व और five by twelve, denominator same है, that is seven is to five. They admit Gopi as a new partner for one six share. Okay, नया पार्टनर का हिस्सा दे रखा है, लेकिन उसके आगे एड ऑन क्या कर रखा है, which he acquire equally from Ram and Shyam. अब ये क्वेश्चन पहले वाला क्वेश्चन नहीं रहा, क्योंकि पहले वाले में क्या हो रहा था, वो लोग, अच्छा पहले वाले में अगर तुम सेक्रीफाइस रेशियो निकालोगे तो क्या रहेगा, पहले वाले में अगर तुम सेक्रीफाइस रेशियो निकालोगे तो क्या रहेगा, पहले वाले में अगर सेक्रीफाइस रेशियो निकालोगे तो क्या रहेगा सर? ऐसे केसेस में है ना, सेक्रीफाइस रेशियो हमेशा ओल्ड रेशियो के बराबर ही रहने वाला है। तो A is to B is to C, that is three is to two is to one. उनका जो ओल्ड रेशियो होगा ना, वही उनका सेक्रीफाइस रेशियो होगा। और अगर आप कंफर्म करना चाहे तो कर सकते हैं, ओल्ड माइनस न्यू करके सेक्रीफाइस कर निकाल लो। हाँ जी, six four two that is three is to two is to one. अगर आपको डाउट है तो आप कैलकुलेट करके देख सकते हैं। तो जो ऊपर वाला क्वेश्चन था, केवल नया पार्टनर का हिस्सा दे रखा उसमें हमेशा ओल्ड रेशियो क्या रहेगा, सेक्रीफाइस रेशियो रहेगा। ओके, लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर सेक्रीफाइस रेशियो क्या है, इक्वली ले रहा है वो, वन सिक्स हिस्सा किससे ले रहा है, इक्वली ले रहा है, किससे, राम और श्याम से। ओके, तो ऐसे क्वेश्चन में पहले क्या करेंगे, पहले सेक्रीफाइस मेड कैलकुलेट करेंगे और सेक्रीफाइस रेशियो निकालना हो तो वो कैलकुलेट करेंगे। चलिए देखते हैं सेक्रीफाइस मेड कितना है। Sacrifice made by old partners, Ram, हाँ गोपी का हिस्सा कितना है, वन सिक्स्थ। वन सिक्स कैसे ले रहा है, इक्वली ले रहा है राम और श्याम से, मतलब वन सिक्स्थ का आधा तो ले रहा है राम से और आधा ले रहा है श्याम से, दैट इज वन बाय ट्वेल्व। अब देखो सेक्रीफाइस मेड तो क्या हुआ, वन बाय ट्वेल्व और वन बाय ट्वेल्व, सुनना, और सेक्रीफाइस रेशियो अगर मैं बात करूं तो क्या हो जाएगा ये वन इज टू वन। अगर मैं वन इज टू वन को फ्रैक्शन में लिखना चाहूं तो one by two one by two हो जाएगा। तो दोनों में फर्क है कि नहीं है, सेक्रीफाइस मेड और सेक्रीफाइस रेशियो में फर्क है। इसलिए मैंने वहां पे क्या लिखा, new ratio equals to old ratio minus sacrifice made, not sacrifice ratio. मैं सेक्रीफाइस रेशियो तो मेरा वन इज टू वन आ गया, तो उसके अकॉर्डिंग तो मैं one by two one by two less कर दूंगा, तब तो नेगेटिव आ जाएगा, ठीक है ना। तो old ratio minus sacrifice made. Okay, five three four आ रहा है क्या?
देखते हैं, है ना मेरे पास। हाँ तो राम, राम का ओल्ड हिस्सा था सेवन बाय ट्वेल्व, श्याम का था फाइव बाय ट्वेल्व और, अ, गोपी को तो वन सिक्स के लिए लेकर आए हैं, ठीक है जी। माइनस राम ने सेक्रीफाइस किया वन बाय ट्वेल्व, श्याम ने किया वन बाय ट्वेल्व, ओके कितना आया? It is six by twelve, it is four by twelve और इट इज टू बाय ट्वेल्व। हाँ जी, multiply two multiply two, ratio क्या हो गया? Six four two, three is to two is to one. Okay तो न्यू रेशियो क्या हो गया? राम श्याम गोपी, अ, थ्री टू और वन, सिक्स फोर टू था तो अगर आप सबको दो से डिवाइड कर देते हैं तो थ्री टू वन। नहीं सर रॉन्ग हो गया। ओके आद्या, हम्म गुड। चलिए तो मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन में क्या होगा, पहले सेक्रीफाइस मेड निकलेगा और फिर उसके बाद ओल्ड में से सेक्रीफाइस मेड को हटा दीजिए, न्यू आ जाएगा। बस वो जो पहले वाला केस है उसके अंदर क्या हो रहा है, हाँ पहले रिमेनिंग प्रॉफिट देखा जाएगा और फिर रिमेनिंग प्रॉफिट को ओल्ड रेशियो में बांट दिया जाएगा। ओके आगे एक और केस आएगा जिसमें अपन वैसे करेंगे, बाकी मो-, सब में यूँ ही कैलकुलेट किया जाएगा। बढ़े आगे, चलिए। Suresh and Ramesh were partners in a firm sharing profit in five to three ratio. एक अप्रैल 2022 को उन्होंने एडमिट किया विशाल को एज न्यू पार्टनर। विशाल आज आया नहीं है, for one fourth share. On thirty first July 2022 Akhilesh was admitted as a new partner. मैं आया हूँ for one six share which he acquired equally from Suresh, Ramesh and Vishal. Calculate the new profit ratio. हाँ जी, दो पार्टनर हैं, पहले विशाल के आने पर कैलकुलेट कर लो और देन मेरे आने पर, हाँ अखिलेश के आने पर। चलिए, हाँ सही बात है। आ, जो ऑफिस कल्चर होता है ना, कॉर्पोरेट कल्चर, उसमें कितने भी बड़े हो, कहीं कहीं कंपनीज में तो उनको नाम से ही बुलाया जाता है। हाँ जी, हाँ नहीं, अब अमि-, अमिताभ, अमि-, अमिताभ, अमिताभ को तुम दादा बोलते हो कि परदादा बोलते हो? अमिताभ ही बोलते हो ना। लता मंगेशकर गए थे तो भी लता जी बोलते थे ना, हाँ, दीदी बोल लिया होगा किसी ने, हाँ वो उनका नाम है। हाँ नहीं, मेरे को सर बोलना है। <laughs> चलिए, Suresh and Ramesh were partners in a firm sharing profit. Okay, five C है, बताओ कैसे करोगे?
विशाल वन फोर्थ हिस्से के लिए आया, विशाल वन फोर्थ हिस्से के लिए आया है ना, लेकिन और तो कुछ नहीं लिख रखा ना, दैट मीन्स इसका हिस्सा हटा के रिमेनिंग प्रॉफिट्स को ओल्ड पार्टनर्स ओल्ड रेशियो में बांट लेंगे। तो हाँ, on admission of Vishal assume total share one है, उसमें से विशाल का वन फोर्थ है, तो बाकी बचा कितना, थ्री फोर्थ। इस थ्री फोर्थ को क्या कर लेंगे, सुरेश रमेश दोनों ओल्ड रेशियो में बांट लेंगे। एक सेकेंड, विशाल का कितना, वन फोर्थ, और सुरेश का और रमेश का क्या रहेगा, थ्री बाय फोर जो बचा हुआ हिस्सा है उसको ये ओल्ड रेशियो में बांट लेंगे। ओके, ओल्ड रेशियो क्या था, फाइव बाय एट और थ्री बाय एट, तो ये तो हुआ fifteen divide by thirty two, nine by thirty two, और इस वन बाय फोर को भी अगर मैं कन्वर्ट करूं तो इंटू एट इंटू एट, तो इट इज एट बाय, पहले गलत बताया था क्या? ठीक है, हाँ, सुरेश, रमेश और विशाल। हाँ हाँ, नहीं नहीं बोल सकती है ना, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, पंद्रह, नौ और आठ। किसी का गलत था क्या? झूठ मत बोलो, मैं कॉपी चेक करूंगा। हाँ, अब तो सबने लिख लिया होगा। चलो अखिलेश वाला बताओ, पंद्रह, नौ और आठ, ये तो हो गया। हाँ, ये लोकेशन अखिलेश एडमिट किया वन सिक्स हिस्से के लिए, विच ही एक्वायर्ड इक्वली फ्रॉम, हाँ जी, which he acquired equally from Suresh, Ramesh और विशाल। सेक्रीफाइस मेड वन बाई एटीन आएगा क्या आदित्य? वो तो सबका अलग अलग आएगा ना। हाँ ठीक है, वन बाई एटीन आ जाएगा, सही बात है। हाँ जी, वन सिक्स का तीनों से इक्वली ले रहा है, तो तीनों से इक्वली लेना मतलब वन सिक्स का वन थर्ड, वन थर्ड और वन थर्ड। पहले दो पार्टनर थे, इक्वली लिया तो one by two, one by two हुआ, अभी तीन है तो जो टोटल पोर्शन उसका one third, one third, one third सब लोग सेक्रीफाइस कर रहे हैं।
तो वन सिक्स का वन थर्ड सेक्रीफाइस मेड जब हम निकालेंगे on the admission of Akhilesh, sacrifice made, Akhilesh का हिस्सा था वन सिक्स्थ और उसको तीन पार्टनर अगर इक्वली लेंगे तो तीन पार्टनर मतलब डिवाइड बाय थ्री ना, तो divide by three, divide by three, divide by three, into one करने से कोई फर्क पड़ता नहीं, इसलिए into one by three into one by three into one by three, it is one by eighteen, one by eighteen और one by eighteen. Sacrifice made आ गया। नाउ न्यू रेशियो कितना, फिफ्टीन, नाइन और एट। चलिए फिफ्टीन, नाइन और एट बाय थर्टी टू क्या, चलो करो सॉल्व। अखिलेश वन सिक्स्थ, ग्यारह पाँच चार पाँच, हाँ हाँ आ, बच्चे का मैसेज है, मेरे को नहीं पता। ग्यारह और पाँच होते हैं उन्नीस, उन्नीस और नौ होते हैं अट्ठाईस। आद्या टोटलिंग है आपका अट्ठाईस, नहीं ग्यारह पाँच सोलह, सोलह और नौ सॉरी पच्चीस, ग्यारह पाँच सोलह, सोलह और चार, हाँ thirteen is to thirteen seven six six. अच्छा इसका टोटल बत्तीस, ठीक है।
नहीं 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 नहीं
Two thirty eight, one thirty, one thirty seven या one thirty, one hundred twelve, ninety six. और म-, मनीष का कहना है one thirty seven, seventy five, forty five, forty और थर्टी टू। अच्छा मुझ-, अब वो जैसे भी तुम करो। अच्छा बच्चे ने कहा ये हटा दो, ठीक है। One thirty seven, one thirty seven है और सब सही है, ठीक है। अब तक तो क्या हो रहा था, डिनोमिनेटर क्या सेम आ रहे थे, इस बार भाई साहब गड़बड़ हो गया। हाँ हाँ, सेक्रीफाइस मेड हटा दीजिए। अच्छा एक सौ तीस ही है, चलो ये मनीष का भी हटवा दिया, आशीष का रह गया और एक और रह गया, हाँ खुशी का। अच्छा पार्टी दे दो फिर, कितने बजे आएगा?
हाँ 119, 65, 56 और 48 आदित्य ने कहा है। ओके, इसको डिवाइड कर दिया दो से ना, ठीक है, ओके। हाँ तो एक काम करते हैं अपन ये भी हटा देते हैं फिर।
दोनों ही सही है दोनों ही सही है।
हाँ अब काफी लोग बोल रहे हैं कि 238, 130, 112 और 96। क्यों मोहित? कितना? अच्छा, अच्छा हाँ वो मोहित वो है, हाँ जिसने बर्गर वाली पार्टी दी थी। अच्छा पिज्जा वाली दी थी क्या? ठीक। हाँ वो सिर्फ पैकेट दिख रहे थे, अंदर वाला नहीं दिख रहा था। <laughs> हाँ कब पार्टी हुई, तुम नहीं आए थे क्या? अच्छा
तीन तारीख से जब तो बढ़िया है।
हाँ ओके ओके, पिज्जा वाली पार्टी दी थी, ठीक है। देखो अब याद रखूंगा ऐसे। हाँ नालायक नहीं आया, आ गया। कुसुम नो, 238, 130 आ गया, ठीक है। ओके आदित्य, मोनिका, अब काफी लोग आ गए, आप सुनते हैं, देखो कैसे होगा, बड़ा आसान है ना। सबसे पहले तो एलसीएम लेना है ना, तो एक तो इजीएस्ट वे क्या है, 32 इंटू एटीन, 32 इंटू एटीन, जो दो दोनों डिनोमीटर में मल्टीप्लाई कर दो, कितना हुआ 32 इंटू एटीन, 576। ओके फिर क्या करना होता है, ऐसा क्रॉस मल्टीप्लाई करना होता है ना, ऐसा क्रॉस मल्टीप्लाई करना होता है। ओके तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, 18 इंटू 15 270, शांति शांति शांति, एक एक जन, एक एक जन, और 32 इंटू 1 दैट इज 32। हाँ ओके अच्छा समझे कैसा, डिनोमीटर जो है 32 और 18 उन दोनों का मल्टीप्लाई कर दीजिए, इट इज 576 और देन क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए। Okay it is okay, then again 144 minus 32 that is upon 576। अब इसको करना है तो 576 को 6 से डिवाइड करो तो 96 आएगा, तो अपन दोनों को न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को 96 से मल्टीप्लाई कर देते हैं और 96 डिवाइड बाय Five seven six. Okay good Ashish सबसे पहले आंसर देने के लिए। हाँ ठीक है ना, ओके चलिए बाकी सब गुड, सबने आंसर दिया। अच्छा अब क्या रहा अपना न्यू रेशियो, ये रह गया है ना, सुरेश, रमेश, विशाल और अखिलेश। अब आपने और इसको सिंप्लीफाई भी कर सकते हैं। आपने देखा कि सब में दो से डिवाइड हो सकता है, तो it is one one nine, it is sixty five, it is fifty six, it is forty eight. Okay तो आपने और इसको सिंप्लीफाई कर दिया। ओके जी, क्या हम कोई और एलसीएम भी ले सकते थे? ले सकते थे ना? तुमको पता है एलसीएम लेने का तरीका क्या होता है?
वो एक लाइन बनाओ ऐसे
ऐसे लाइन बनाओ, ऐसे करो, फिर थर्टी टू एटीन लिखो, हाँ टू एटी एट।
नंबर
अच्छा तो पहले टू से स्टार्ट करते हैं, सिक्स और नाइन, फिर अगेन टू से कर देता हूँ, ये एट, बट ये नहीं हो पाएगा। अच्छा फिर और टू से डिवाइड कर दूं तो ये फोर, अगेन टू से करूँ तो अब थ्री से करता हूँ, टू और थ्री, ओके बस अब टू और थ्री और डिवाइड नहीं हो सकते, हो गया, बस हो गया काम। अब क्या कर लोगे, three into two into this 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 this, हाँ, और टू और थ्री लिखने से क्या फायदा उधर लेफ्ट में, इसलिए मैंने लास्ट में छोड़ दिया इनको टू और थ्री को। <laughs> भाई उधर टू और थ्री और लिखने से क्या फायदा है ना, वन तक, ठीक है, इतना काम। हाँ टू एटी एट। अच्छा अब एक नया और सिखाता हूं तुमको, एक्चुअल नया तो अब आएगा, कौन सा,
तो कॉमन पार्ट निकाल।
देखो थर्टी टू इंटू एटीन कर लो, यस, और फिर जो इन दोनों में कॉमन है, थर्टी टू और एटीन में एक ऐसा डिजिट जो दोनों से डिवाइड होता है, टू से होता है, थ्री से होता है क्या? थ्री से करने के लिए चेक करना पड़ता है कि नंबरिंग का टोटल नाइन है कि नहीं है, तो एट और वन का टोटल तो नाइन हो रहा है, लेकिन thirty two that is three plus two equals to, हाँ नाइन से डिवाइड नहीं होगा, इस सॉरी थ्री से डिवाइड नहीं होगा, और एटीन तो एट प्लस वन नाइन है, तो नाइन पूरा प्रॉपर थ्री से डिवाइड हो जाता है। तो मतलब हाँ थ्री से नहीं होगा, टू से तो हो सकता है ना। तो इसको आप क्या कर दीजिए, हाँ पहले तो आप क्या कर दीजिए, एलसीएम ले लीजिए normally thirty two into eighteen, then highest common factor से आप डिवाइड कर दीजिए, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर से आप डिवाइड कर दीजिए, ये सबसे ईजीएस्ट और शॉर्टेस्ट वे होगा एलसीएम लेने का। हाँ तो या तो आप वैसे करें और या फिर आप डायरेक्ट मल्टीप्लाई इस तरीके से कर दें, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए।
हाँ, लेकिन अगर 288 एलसीएम लेते हैं ना तो फिर उसके बाद आगे की प्रोसेस में डायरेक्ट यूँ क्रॉस मल्टीप्लाई नहीं हो सकता, तो उसमें आपको टाइम खर्च करना पड़ेगा, ठीक है ना। अब अपने को इलेवन ट्वेल्थ में तो क्या था, कैलकुलेटर नहीं था, तो इस तरीके से अपन एलसीएम लेंगे लेते और टाइम लगता है। अब तो कैलकुलेटर है ना, तो डायरेक्ट मल्टीप्लाई करके then cross multiply, time save हो जाता है। फिर देख लो और डिवाइड करने की इच्छा है क्या आपकी लास्ट में, ठीक है, ओके, ये तो रहने देता हूँ। बढ़े आगे। आदित्य और निशिका पार्टनर हैं सेवन इज टू फाइव के। हाँ, Manish is admitted on one six share. हाँ, Manish is admitted on one six share which he take one twenty four from Aditya and one eighth from Nishika. Calculate new profit sharing ratio. चलिए कीजिए try. Direct sacrifice made given है, क्वेश्चन मार्क। हाँ आदित्य, हाँ आदित्य, आदित्य को मैंने हाँ बोला। हाँ हम्म, थोड़ा बड़ा करूं, वन बाई ट्वेंटी फोर्थ आदित्य से और वन बाई एट्थ निशिका से।
Three divided one forty seven divided one forty four और twenty four divided one forty four.
आसान भाषा में समझाएं, आसान भाषा में।
Eighty three seven
हाँ, eighty three, fifty seven, Twenty four, ठीक है।
eighty three fifty seven twenty four.
ये बोला था eighty four three divide this this this, fifty seven divide this this this. एक आसान आसान भाषा में समझाए। हाँ, और कोई यही है? ठीक है, मनीष का यही है, देन आशीष का भी यही है। नहीं ऐसा नहीं है। हाँ हाँ।
क्या
Three three thirty
इतने तो पार्टनर ही नहीं थे। <laughs>
three thirty
रहने दे, नहीं लिखूंगा, <laughs> अच्छा नहीं लग रहा। <laughs> हाँ और कोई?
एक बार लिखो।
हाँ बोलो।
Three thirty
332 is 228 96, ठीक है, यही है डम्बो। 4 से डिवाइड कर ले इसको। हाँ 4 से डिवाइड कर लो इसको, ये आ जाएगा। हाँ
इतना बड़ा भी कैसे कर लिया?
हाँ और कोई? आर्यन, कुसुम, अक्षत नहीं, मानसी, खुशी, चंदन,
नहीं करना
फोर भी है।
मन क्यों नहीं कर रहा? आदित्य ने कहा 13, 7 और 4, 13, 7 और 4। अच्छा सुनिएगा, इस क्वेश्चन में पहली बात 124th from Aditya and 1/8 from Nishika. क्या आदित्य अपने हिस्से का वन ट्वेंटी फोर्थ दे रहा है, क्या निशिका अपने हिस्से का 1/8 दे रही है, या डायरेक्ट 124 एंड वन ट्वेंटी, वन बाई एट? इसको पता लगाने के लिए मेरे पास एक तरीका है। क्या वन बाय ट्वेंटी फोर और वन बाय एट मिलकर चेक करना कितना होता है? It is 24 then 1 plus 3 that is 4 by 24 that is 1/6। Okay, इन दोनों का टोटल मिला के 1/6 आ रहा है। इसका मतलब ये जो आपको दे रखा है ना आदित्य और निशिका, ये अपने हिस्से का नहीं, ये जो टोटल हिस्सा सेक्रीफाइस कर रहे हैं वो डायरेक्ट गिवन है। तो सेक्रीफाइस मेड आपको डायरेक्ट गिवन है 124 और वन बाय एट। हम्म, तो ये गलत हो गया, लिख दूं, हटा दूं? ओके, हाँ तुम करती तो सही हो जाता ना, मैं तो तुमको हाँ बोल भी दिया था इसीलिए उस टाइम। अब समझ में आया कि कैसे चेक करेंगे? अच्छा सुनो सुनो सुनो, इसी चीज को मैं लास्ट क्वेश्चन में फिर एक बार करवाता हूं आपसे। जैसे, अ, अब ये है इक्वली है, जैसे इक्वली सुरेश रमेश, अब इक्वली मतलब one third one third one third हो जाता है वैसे तो, तो इन तीनों का हिस्सा तो टोटल वन हो जाएगा ना। इसका मतलब ये अपने को जो वन थर्ड वन थर्ड है वो ऐसा नहीं होगा, क्योंकि उसका हिस्सा तो कितना है, वन सिक्स्थ है। तो जिसने जितना जितना सेक्रीफाइस किया अगर आप उसका टोटल लगा लेते हैं और फिर देख लेते हैं क्या, जैसे 124 एंड 128, और फिर चेक कर लें कि इन दोनों का टोटल क्या आ रहा है, वन सिक्स आ रहा था ना, वन सिक्स आ रहा था और यही हिस्सा मनीष को मिल रहा है ना, इसका मतलब डायरेक्टली क्या गिवन है आपको, सेक्रीफाइस मेड गिवन है। इस तरीके से आप देख सकते हैं। ठीक है मोहित, अभी वापस बोल दिया मैंने, ठीक है ना, कि अगर आप हाँ जो पार्टनर सेक्रीफाइस कर रहे हैं उनका टोटल कर दें और उनका टोटल उसी के बराबर आ रहा है जितना हम नए पार्टनर को हिस्सा दे रहे हैं, दैट मीन्स पुराने वाले पार्टनर्स के रिगार्डिंग डायरेक्ट आपको सेक्रीफाइस मेड गिवन है, वरना उन दोनों का टोटल वन आ जाएगा, वरना उन दोनों का टोटल वन आ जाएगा। ठीक है, हाँ जी, मान लो ऐसा होता वन थर्ड तो आदित्य से ले रहा है और टू थर्ड निशिका से ले रहा है, तो उस केस में वन थर्ड और टू थर्ड का जब टोटल करते ना तो टोटल वन आ जाता, वन बाय सिक्स नहीं आता। क्लियर है? हाँ, ये छोटी छोटी बातें होती है जो हम बचपन में इतना गौर नहीं करते हैं। हाँ, तो इस क्वेश्चन में डायरेक्ट सेक्रीफाइस मेड गिवन है, सेक्रीफाइस रेशियो क्या होएगा, डिनोमिनेटर को सेम करना पड़ेगा, तो अगर डिनोमिनेटर को सेम करूं तो हाँ दोनों को थ्री से मल्टीप्लाई, एक को क्यों, हाँ मतलब दोनों, मतलब ऊपर डिनोमिनेटर न्यूमरेटर दोनों को, तो सेक्रीफाइस में रेशियो क्या हो गया, one is to three, one is to three. अब न्यू रेशियो बताओ। हाँ जी, आदित्य का पुराना रेशियो था सेवन बाय ट्वेल्व और निशिका था five by twelve, minus sacrifice made one by twenty four और थ्री बाय ट्वेंटी फोर कर दो, चाहे वन बाय एट कर दो। ये लो वन बाय अगर एट करते हो तो ट्वेंटी फोर ही कर दूँ क्या, सबका सेम आ रहा है ट्वेंटी फोर ही, चलो वन बाय एट कर देता हूँ। ओके, वन ट्वेंटी फोर और वन बाय एट। अब क्या होगा, एलसीएम ले। अच्छा, चौबीस और बारह का एलसीएम क्या होगा, चौबीस है ना, चौबीस। अच्छा सुनो, आ, एक तो डायरेक्टली पता चल रहा है कि अच्छा ट्वेल्व की टेबल में ट्वेंटी फोर भी आता है, इसलिए डायरेक्ट हम क्या ले सकते हैं, ट्वेंटी फोर का एलसीएम ले सकते हैं। दूसरा अगर अपन ऐसा देखें चौबीस इंटू बारह, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर भी अगर आप ढूंढोगे ना तो आपको पता है कि आपको क्लियरली दिख रहा है कि बारह से दोनों डिवाइड होते हैं, तो अपने आप क्या आ जाएगा, हाँ जी चौबीस आ जाएगा।
अच्छा हाँ जी, चॉइस, तो क्या करें आप, कैसे करें इसको? सुनो, इसको करने का तरीका अगर किसी को नहीं आता हो तो चौबीस है ना, और ये क्या है बारह, तो चौबीस पहले डिवाइड करेंगे बारह से, that is two, then two को मल्टीप्लाई कर देंगे सेवन से, तो कितना आ जाएगा fourteen minus one, that is thirteen by twenty four. अच्छा एक, अ, तुमको ये और बताता हूँ, शायद तुमको पता होगा, seven by twelve minus one by twenty four, twenty four LCM था ना, तो आपने ट्वेंटी फोर एलसीएम लिया। इसको मतलब एक तरीका मैं लिख देता हूँ, शायद किसी को और विजुअलाइज हो जाए। मेरा, अ, टारगेट क्या है, दोनों का डिनोमिनेटर को सेम करना। तो मैं क्या करता हूँ, इसका भी ट्वेंटी फोर करना है ना, तो इसका ट्वेंटी फोर करने के लिए मैं क्या करूंगा, नीचे अगर डिनोमिनेटर को टू से मल्टीप्लाई किया तो न्यूमरेटर को भी टू से मल्टीप्लाई करूंगा। एक तरीका ये भी है कि अगर अपन एलसीएम ना लें, बात वही है, कान कैसे भी पकड़ लो, बात एक ही है, एलसीएम ना ले, एलसीएम लेके भी हम वही कर रहे हैं। एलसीएम लेने का मतलब है कि fourteen by twenty four minus one by twenty four को अपन ऐसे भी लिख सकते हैं कि fourteen minus one divide by twenty four, ठीक है ना। तो कुछ लोगों को ऐसी चीज विजुअलाइज होती नहीं है, बट अब शायद हो गई होगी कि मेरा टारगेट क्या है, डिनोमिनेटर को सेम करना है, हाँ सेम करना है। तो एक बाय ट्वेंटी फोर था तो ट्वेंटी फोर को तो या तो कम ले आओ अगर पॉसिबल है तो, या ट्वेल्व को बढ़ा लो, ठीक है ना, ट्वेंटी फोर तक ले आओ, ठीक है ना, या दोनों एक दूसरे के तक नहीं आ सकते तो दोनों का मल्टीप्लीकेशन करके दोनों को एक सेम डिनोमिनेटर पे लेकर आना होता है। क्लियर है ये वाली चीज? एलसीएम का लॉजिक ये दोनों को सेम डिनोमिनेटर पे लेकर आना है। अब जैसे एट और ट्वेल्व है, तो एट और ट्वेल्व के लिए मैं क्या करूंगा, मैंने कहा देखो सर, आ, हाँ एट को ट्वेल्व पे नहीं ला सकता और ट्वेल्व को भी एट पर नहीं ला सकता, तो फिर दूसरा तरीका फिर एलसीएम ढूंढना, twelve into eight, twelve into eight, या तो नाइन्टी सिक्स ले लो या फिर हाईएस्ट कॉमन फैक्टर से डिवाइड कर दो। मुझे पता है कि फोर से डिवाइड दोनों होते हैं, तो कितना आया ट्वेंटी फोर, ये एलसीएम आ गया। एट की टेबल में भी ट्वेंटी फोर आता है, ट्वेल्व की टेबल में भी ट्वेंटी फोर आता है, समझा? तो मल्टीप्लाई किया, या तो आप नाइन्टी सिक्स एज इट इज ले लो या फिर आप उसको हाईएस्ट कॉमन फैक्टर से डिवाइड करके और शॉर्ट वाला ले लो। ओके, तो शॉर्ट वाला लिया तो मैंने यहाँ आया ट्वेंटी फोर। अब मेरा ऑब्जेक्टिव है दोनों की, अ, जो फ्रैक्शन है उसको डिनोमिनेटर ट्वेंटी फोर करना। तो अगर ट्वेल्व को ट्वेंटी फोर करना है मैं कन्वर्ट, तो टू से मल्टीप्लाई करना होगा ना, तो फाइव इंटू टू टेन। अच्छा, और एट को अगर मैं ट्वेंटी फोर के इक्विवेलेंट करना है तो थ्री से मल्टीप्लाई करना होगा, तो एट इंटू थ्री तो ट्वेंटी फोर हो गया, but one into three it is three. समझा ये लॉजिक पक्का? ओके, तो रेशियो क्या हो गया? अच्छा सर ये, आ, हाँ वन बाय सिक्स था ना, कोई बात नहीं, इट इज वन, हाँ four by twenty four, thirteen seven और फोर।
तो आद्या, सॉरी आदित्य, निशिका और Manish, thirteen is to seven is to four. समझ में आया? वो सिर्फ गुमराह करने के लिए था। आ, फोर, हाँ, मतलब अब समझ जाओगे, तो तुम बड़े हो गए ना, अपने आप लैंग्वेज समझ जाओगे। और मैंने तुमको एक बढ़िया सी ट्रिक बता दी कि जो दे रखा हो उनका टोटल अगर सेक्रीफाइस, उनका अगर अपन जो सेक्रीफाइस कर रहे हैं उनका टोटल अगर नए पार्टनर के हिस्से के बराबर आ रहा है, दैट मीन वो तो सेक्रीफाइस मेड ऑलरेडी गिवन है। और अगर उन दोनों का टोटल वन के बराबर आ रहा है, दैट मीन आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा सेक्रीफाइस मेड। ठीक है, हाँ हाँ मैं भी तो देखूं कितना है। चलिए, एबीसी पार्टनर्स है थ्री टू टू के रेशियो में, उन्होंने एडमिट किया किसको? डी को, वन फिफ्थ हिस्से के लिए, which he acquired from ABC two is to two is to one. Calculate new ratio. तीन दो दो के रेशियो में पार्टनर है, डी को एडमिट किया वन फिफ्थ हिस्से के लिए, which he acquired from ABC two is to two is to one. तो गिवन, डायरेक्ट गिवन नहीं है,
नहीं है डायरेक्ट में नहीं
डायरेक्ट गिवन नहीं होगा, क्योंकि अगर आप देखोगे भैया, अगर आप ये लेते हो कि two by five, two by five और वन बाय फाइव, तो इनका टोटल तो क्या आ जाएगा? इसका मतलब आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा ऑब्वियसली। तो जो डी वन फिफ्थ हिस्सा मिल रहा है वो इस रेशियो में उसे मिल रहा है, two is to two is to one. तो कैलकुलेट कर दीजिए सेक्रीफाइस मेड कि वन फिफ्थ हिस्से को, हाँ वन फिफ्थ हिस्सा जो उसे मिल रहा है वो मिल रहा है किस रेशियो में, two is to two is to one. Ratio से मतलब नहीं, अपने को सेक्रीफाइस मेड से मतलब है।
divide by twenty five
ओके, कौन कौन बच्चे आज ही फर्क समझे हैं सेक्रीफाइस मेड और सेक्रीफाइस रेशियो का? पता था? हाँ, नहीं पता था ना। अच्छा अच्छा, ओके, उसका नाम नहीं दिया हुआ था, आज तुमने नाम दे दिया उसको, ठीक है। तो सेक्रीफाइस मेड अलग है और सेक्रीफाइस रेशियो अलग, मतलब सेक्रीफाइस मेड मतलब सेक्रीफाइस पोर्शन, तो पोर्शन अलग होता है और रेशियो अलग होता है। तो सेक्रीफाइस पोर्शन है two two one. Okay Pradeep, sacrifice ratio क्या हो गया? Two ratio two ratio one, जो कि क्वेश्चन में गिवन था। वो तो क्वेश्चन में गिवन था ना कि टू टू वन के रेशियो में सेक्रीफाइस कर रहे हैं, तो वो तो गिवन था, उसकी कोई जरूरत नहीं है, सेक्रीफाइस मेड निकालना था।
ओके, तो सेक्रीफाइस मेड बोल दो चाहे सेक्रीफाइस पोर्शन बोल दो। आ गया अपने पास। Now new ratio, old minus this. Old था थ्री टू टू, ओल्ड था थ्री टू टू, तो थ्री टू टू कितना होता है टोटल? सेवन सेवन सेवन। और माइनस कर देंगे क्या? हाँ, sacrifice made two by twenty five, two by twenty five और वन बाय ट्वेंटी फाइव। और नए का क्या आएगा? नया कितने हिस्से के लिए आ रहा है? वन बाय फाइव। या तो आप वन बाय फाइव लिख लो या फिर जितना भी इनका सेक्रीफाइस मेड है उन सबका टोटल कर दो, एक ही बात है। तो अगर इनका आप टोटल भी करते हो तो two by twenty five plus two by twenty five plus one by twenty five, that is five by twenty five और वन बाय फाइव। हाँ जी, अब एलसीएम कैसे लेंगे? ट्वेंटी फाइव इंटू सेवन, क्योंकि इनमें कोई कॉमन तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर तो है ही नहीं। Twenty five into seven one seventy five, one seventy five और इट इज ऑल्सो वन सेवेंटी फाइव। पिचहत्तर माइनस चौदह, पचास माइनस चौदह और पचास माइनस सात, सिक्सटी वन, थर्टी सिक्स और फोर्टी थ्री। अब इसको भी वन सेवेंटी फाइव में बदल देते हैं, तो किससे मल्टीप्लाई करूं बोलूं? Thirty five, thirty five, it is also thirty five upon cross, हाँ क्रॉस चेक कर लेना कि इन सब का टोटल वन सेवेंटी फाइव के बराबर आ रहा है कि नहीं आ रहा। Sixty one plus thirty six plus हाँ forty three plus thirty five, one seventy five. Okay जी, कैसे करेंगे वापस बोलना? हाँ मेरे भी तो डायरेक्ट ही आया था। नहीं नहीं डायरेक्ट ले सकते हैं वो तो, अगर आपको लेना हो तो आप और डिवाइड करके उसको और शॉर्ट, या तो पहले शॉर्ट कर लो या बाद में रेशियो बनाने के बाद शॉर्ट कर लोगे, तो बात तो एक ही है। हाँ जी, भाई हाईएस्ट कॉमन फैक्टर तो आपको ढूंढना ही पड़ेगा, चाहे पहले लो चाहे रेशियो बनाने के बाद लो, ठीक है ना। इजी अगर आपको करना है रेशियो तो, ठीक है ना। चलिए तो ठीक है, नी-, नीचे का दो मल्टीप्लाई कर दो और देन क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, फटाफट हो जाता है, सिंपल। तो ट्वेंटी फाइव इंटू सेवन किया वन सेवेंटी फाइव, देन ट्वेंटी फाइव को थ्री से मल्टीप्लाई, देन सेवन को टू से मल्टीप्लाई। हाँ मैंने भी ऐसे ही किया अभी। चलिए।
मुश्किल? चलिए तो आज के लिए बस इतना काफ़ी है, कल पढ़ेंगे और आगे। अभी तक तो देखो रेशियो भी खत्म नहीं हुए हैं। हाँ कल स्टार्ट हो जाएगा फिर गुडविल का पोर्शन। हाँ जी, ओके, चलिए मिलते हैं फिर कल। Okay, thank you, take care and bye.